Motu और Patlu, आज ये दोनों कार्टून कैरेक्टर्स किसी पहचान के मोहताज नहीं हैं। देश में बच्चा बच्चा इन्हें जानता है। कभी कॉमिक्स के पन्नों में दिखने वाले Motu और Patlu आज टीवी पर दिखाई देते हैं, मुश्किलों में फंसते हैं, बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी हंसाते गुदगुदाते हैं और फिर जीत के साथ कहानी को खत्म करते हैं। अक्टूबर 2022 में Motu और Patlu सीरीज के टीवी पर 10 साल पूरे हो चुके हैं। अक्टूबर 2012 में पहली बार ये शो टीवी पर Nickelodeon चैनल पर दिखा था। Motu Patlu शो Nickelodeon के टॉप फाइव शोज में से एक है और ये चैनल की टोटल रेटिंग में 45 प्रतिशत का योगदान करता है। शो के पूरे भारत में सात भाषाओं में लगभग 30 करोड़ व्यूअर हैं। लेकिन Motu Patlu की फैन फॉलोइंग केवल इसकी टीवी सीरीज की वजह से नहीं है, बल्कि इनके फैंस तो उस वक्त से हैं जब ये दोनों कैरेक्टर मैगजीन और कॉमिक्स में दिखा करते थे। आइए जानते हैं कैसे अस्तित्व में आए थे ये दोनों दोस्त। इनकी कहानी जानने के पहले आपको Mayapuri ग्रुप की कहानी जाननी होगी। Mayapuri ग्रुप की नींव उस वक्त पड़ी थी जब भारत का विभाजन नहीं हुआ था। एस एल बजाज नाम के शख्स ने लाहौर में अठारह में एक कैलेंडर प्रिंटिंग प्रेस लगाई। इस प्रेस का नाम अरोर बंस कैलेंडर प्रिंटिंग प्रेस था। बाद में मैगजीन निकालना भी शुरू किया। सालों तक प्रेस वहां चली। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आजादी मिली, लेकिन साथ में बंटवारा भी। बंटवारे के चलते बजाज परिवार लाहौर में अपना सब कुछ छोड़कर बॉर्डर के इस ओर आ गया और फिर से प्रिंटिंग प्रेस के माध्यम से खुद को स्थापित करने लगा। इस बार बिजनेस की अगुवाई कर रहे थे एस एल बजाज के बेटे आनंद प्रकाश बजाज, जिन्हें एपी बजाज के नाम से जाना जाता है। Lotpot और Mayapuri के चीफ एडिटर और ओनर प्रमोद कुमार बजाज यानी पीके बजाज ने YourStory Hindi के साथ बातचीत की। उन्होंने बताया कि उनके पिता एपी बजाज जब बंटवारे के बाद भारत आए, उनके पास केवल तेरह रुपए थे। परिवार पहले से मसूरी में था। घर की ज्वेलरी बेचकर दिल्ली में प्रिंटिंग प्रेस को शुरू किया गया। प्रेस बच्चों के लिए आठ भाषाओं में अक्षर ज्ञान वाली किताबों को प्रिंट करती थी। उन्नीस सौ सड़सठ में अरोरबंस प्रेस का नाम Mayapuri पड़ा। एपी बजाज ने उन्नीस सौ उनहत्तर में द्विभाषी कॉमिक मैगजीन Lotpot को शुरू किया। उनका मकसद बच्चों को चित्रकथाओं के माध्यम से मनोरंजन के साथ साथ अच्छी सीख उपलब्ध करवाना था। इसी Lotpot मैगजीन से अस्तित्व में आए Motu और Patlu. इतना ही नहीं, इसी Lotpot मैगजीन में कार्टूनिस्ट प्राण का Chacha Chaudhary कार्टून कैरेक्टर भी सबसे पहले साल उन्नीस सौ इकहत्तर में दिखा था। Lotpot में Motu Patlu, घसीटाराम, डॉक्टर झटका और अन्य सभी कैरेक्टर्स के ओरिजिनल क्रिएटर कृपा शंकर भारद्वाज थे। इस मैगजीन को शुरू करने में उनकी भी अहम भूमिका थी। दरअसल कृपा शंकर भारद्वाज उस वक्त दीवाना तेज मैगजीन के लिए ग्राफिक्स डिजाइन किया करते थे। साथ ही अरोरबंस प्रेस की बुक्स के लिए भी डिजाइनिंग किया करते थे। उनके और एपी बजाज के बीच दोस्ताना संबंध थे। पीके बजाज के मुताबिक कृपा शंकर ने एक दिन एपी से कहा कि मैगजीन शुरू करते हैं। पहले तो एपी ने मना किया, लेकिन फिर मान गए और फैसला हुआ कि बच्चों की मैगजीन को शुरू किया जाएगा। उसके बाद टीम ने आपस में विचार विमर्श करके Motu Patlu के साथ साथ प्रमुख सपोर्टिंग कैरेक्टर डॉक्टर झटका और घसीटाराम को फाइनल किया।
Lotpot के प्रमुख किरदार Motu Patlu, स्टान लॉरल और ओलिवर हार्डी पर बेस्ड है। Motu Patlu दोनों को बेस्ट फ्रेंड दिखाया गया है, जो आए दिन किसी न किसी परेशानी में फंसते हैं और फिर अपनी सूझबूझ व एक दूसरे पर भरोसे के साथ उससे बाहर भी निकल आते हैं। ये पूरी सिचुएशन बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी गुदगुदाती है। डॉक्टर झटका डॉक्टर कम साइंटिस्ट है और घसीटा राम को हर काम में 20 साल का तजुर्बा है। शुरुआत में Lotpot में Chacha Chaudhary और Motu Patlu दोनों ही दिखते थे। पहले तीन पेज पर Chacha Chaudhary और बाकी आठ पेज पर Motu Patlu जाते थे। बाद में जब Chacha Chaudhary की अलग कॉमिक्स आने लगी तो Lotpot में केवल Motu Patlu रह गए। इन दोनों दोस्तों को बच्चों के बीच काफी लोकप्रियता मिली। Lotpot की कॉमिक्स हाथों हाथ बिका करती थी। शुरुआत में Lotpot एक मासिक पत्रिका थी। प्रतिक्रिया अच्छी मिलती देख इसे महीने में दो बार छापा जाने लगा। उसके बाद 1974 से इसे साप्ताहिक आधार पर निकाला जाने लगा। आज Motu Patlu की कॉमिक्स का प्रिंट एडिशन फिलहाल के लिए बंद हो चुका है, लेकिन डिजिटल एडिशन ऑनलाइन मौजूद है। इस वक्त Motu Patlu की डिजाइनिंग हरमिंदर माकड़ देख रहे हैं। खैर, साल दर साल बीतते गए और एनिमेशन का दौर आया। पीके बजाज ने बताया कि उनके पिता एपी बजाज ने समय रहते ही बदलते ट्रेंड को भांप लिया था। उन्होंने ही सलाह दी थी कि जल्द ही प्रिंटेड कॉमिक्स का दौर खत्म हो जाएगा, इसलिए एनिमेशन में कदम रखा जाना चाहिए। उनकी सलाह को मानते हुए और बदलाव को अपनाते हुए Mayapuri ग्रुप के एमडी और सीईओ अमन बजाज ने कार्टून एनिमेशन में अपने बिजनेस को उतारा और दूरदर्शन के लिए एनिमेटेड प्रोग्राम्स बनाए। इसके लिए 1990 के दशक में ग्रुप ने 20 एप्पल कंप्यूटर खरीदे। अमन बजाज पीके बजाज के बेटे हैं। पीके बजाज बताते हैं कि जब Motu Patlu की एनिमेटेड सीरीज को शुरू करने का फैसला किया गया तो कोई भी चैनल से टेलीकास्ट करने को तैयार नहीं था। ढाई मिनट के सैंपल को हर तरफ से रिजेक्शन मिल रहा था। हर चैनल विदेशी टून्स कैरेक्टर्स चाहता था, भारतीय कैरेक्टर्स में किसी को इंटरेस्ट नहीं था। उसी वक्त Nickelodeon चैनल नया नया शुरू हुआ था। निक ने Motu Patlu में रुचि दिखाई और इसमें भारतीय व्यूअर्स की कितनी रुचि होगी ये जानने के लिए एक सर्वे करवाया। सर्वे से पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला और शुरुआत में 26 एपिसोड बनाकर टेलीकास्ट किए गए। बस फिर क्या था, Motu Patlu सीरीज चल निकली और आज ये भयानक पॉपुलैरिटी बटोर चुकी है। साल 2011 में ग्रुप ने Lotpot ई मैगजीन निकाली और फिर 16 अक्टूबर 2012 में ग्रुप ने Nickelodeon पर Motu Patlu की टीवी कार्टून सीरीज टेलीकास्ट करना शुरू किया। इस सीरीज का नाम तो Motu Patlu ही है। टीवी सीरीज में इनके साथ supporting character Ghasita Ram, doctor Jhatka, inspector Chingam, boxer, चोर जॉन द डॉन और उसके दो चेले नंबर एक और नंबर दो, चाय वाला वगैरह भी दिखते हैं। Motu Patlu टीवी सीरीज को नीरज विक्रम ने लिखा है। इसके पहले वो सोन परी और शाकालाका बूम बूम जैसे पॉपुलर किड्स शो लिख चुके हैं। सीरीज को Cosmos-Maya स्टूडियोज और वायकॉम 18 ने प्रोड्यूस किया है। सीरीज में पहले Motu Patlu को एक फिक्शनल टाउन Furfuri Nagar का निवासी दिखाया गया था। बाद में उन्हें एक अन्य फिक्शनल टाउन मॉडर्न सिटी का निवासी बना दिया गया। शो का थीम सॉन्ग है Motu और Patlu की जोड़ी, जिसे संदेश शांडिल्य ने कंपोज किया है और सुखविंदर सिंह ने गाया है।
टीवी सीरीज़ में Motu को समोसा लवर दिखाया गया है। समोसा देखते ही उसकी आँखें चमक उठती हैं और वो इसकी खुशबू सूंघने के बाद उसके पीछे पीछे हवा में उड़ता हुआ समोसे तक चला जाता है। Motu का समोसा प्रेम इतना ज़्यादा है कि कितना ही खा ले, समोसा देखकर उसकी भूख फिर से जाग उठती है। भूखे पेट Motu के दिमाग की बत्ती नहीं जलती और समोसा खाने के बाद वो बड़े से बड़े भीमकाय पहलवान को भी चित कर सकता है। इतना ही नहीं, वो एक बार में अनगिनत समोसे खा सकता है। दूसरी तरफ़ Patlu है, जिसके दिमाग में झट से आइडिया आ जाते हैं। Patlu को समोसा कुछ खाना पसंद नहीं है, लेकिन उसे अखबार पढ़ना पसंद है। Patlu का दिमाग और Motu की शारीरिक ताकत को एक दूसरे का पूरक दिखाया गया। फ़िलहाल बच्चों के एंटरटेनमेंट के साथ साथ Motu Patlu जागरूक भी कर रहे हैं। नागरिकों में कर अनुपालन को लेकर जागरूकता फैलाने के लिए Motu Patlu कैरेक्टर्स की मदद ली जा रही है। Motu Patlu की 10 कॉमिक बुक्स को आयकर विभाग के साथ एसोसिएशन में निकाला गया है। इसके अलावा भारत में ऑस्ट्रियन एम्बेसी के लिए Motu Patlu in Austria comic book को रिलीज़ किया गया। साल 2017 में Motu Patlu शो को बेस्ट एनिमेशन शो अवार्ड मिला। इतना ही नहीं 2019 में दिल्ली में मैडम तुसाद म्यूज़ियम में Motu Patlu स्टैचूज का उद्घाटन किया गया। तो ये थी Motu Patlu की कहानी। अच्छा जाते जाते आपको ये भी बता दूँ कि Mayapuri ग्रुप अब तक 100 से ज़्यादा टीवी शोज़ और 15 से ज़्यादा विज्ञापन बना चुका है। Z5 पर इसकी 150 से ज़्यादा बाल कहानियाँ उपलब्ध हैं। इसके अलावा एनिमेटेड कैरेक्टर्स के 1100 से ज़्यादा शोज़ और 28 से ज़्यादा एनिमेटेड मूवीज़ का निर्माण ये ग्रुप कर चुका है। Mayapuri ग्रुप की योजना 2022-23 में वर्चुअल ऑडियंस को मेटावर्स पर Mayapuri के करीब लाने की है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए लेकर आई थी मेरी साथी रितिका। ऐसे ही और दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए फटाफट YourStory Hindi को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे। शुक्रिया।